यही मेंस 2023 का 13 अप्रिल का सिप्टू का एक सवाल है quadratic equations का बहुत ही अच्छा सवाल है x square minus root 2x plus 2 equal to 0 has roots alpha and beta then find the value of alpha power 14 plus beta power 14 यानि यह सवाल में alpha power 14 plus beta power 14 का value बताना है तो सबसे पहले क्या करिए इस equation को स्रीधराचारिया मतल से तोड़ दीजे roots जो है क्या रहेंगे complex roots है क्योंकि इसका जो discriminant है equation का वो क्या है less than 0 यहांसे जगर x का value निकालेंगे तो minus b root 2 plus minus under root b square यानि 2 minus 8 यानि minus 6 divided by 2 तो यहांसे जब सॉल्व करेंगे तो यह root 2 बहार आ जाएगा और यह हो जाएगा 1 plus minus root 3 i divided by 2 तो एक छे ध्यान रखिए यहां पर में यहां पर में जो आपको omega होता है q root of unity q root of unity उसका value होता है minus 1 by 2 plus root 3 by 2 i और जो omega square होता है q root of unity minus 1 by 2 minus root 3 by 2 i इसका मतलब यहां पर में जब माइनस common निकाल लेंगे तो यहां से x का विलीव हो जाएगा minus root 2 omega और minus root 2 omega square अगर इसको माइनस से multiply कर देंगे तो इस तरह से यह minus root 2 omega और minus root 2 omega square आ जाएगा ठीका ना तो चलिए इसका मतलब है यहां पर में सब्सक्राइब ऐस माइनस पूल तो फॉट पर देंगे इस को आपको जायेगाई माइनस उमेगा कुछ फॉर टीन प्लस मैनश रूट तू ओमेगा स्वेड विव तो फॉर्टिन तो यहां पर में हो जाएगा two power seven omega power phone को omega square और omega 28 को omega यानि two power seven into और यहां पर में one plus omega plus omega square का value zero होता है तो इसका value minus one यानि two power seven into minus one यानि minus 128 यानि इस question का जो answer हो जाएगा minus 128 हो जाएगा और इस तरह से basic concept पर यह सवाग को हम लोग solve कर सकते हैं hope आपको यह concept समझ आया होगा ठीका ना thank you my dear friends